Hello everyone, welcome to my channel. आज हम सुनेंगे गोगा नवमी की कथा। भाद्रपद माह में कृष्ण पक्ष की नवमी गोगा नवमी के रूप में मनाई जाती है। गोगा नवमी के दिन गोगा जी महाराज की पूजा की जाती है। गोगा नवमी के दिन गोगा जी की पूजा करने से गोगा जी महाराज हमारे सर्पों के काटने से रक्षा करते हैं। इन्हें गोगा जी, गुग्गा वीर, जाहरवीर और राजा मांडलिक आदि नामों से जाना जाता है। तो चलिए फिर गोगा नवमी की कथा सुनना प्रारंभ करते हैं। गोगा जी मारू देश के राजा थे और उनकी माँ बाछला गुरु गोरखनाथ जी की परम भक्तों में से एक थीं। एक दिन बाबा गोरखनाथ अपने शिष्यों समेत बाछला के राज्य में गए। जब रानी को इस बात का पता चला तो वह बहुत प्रसन्न हुई। बाबा गोरखनाथ अपने एक शिष्य को नगर में पाकर परिक्रमा लगाने का आदेश देते हैं। गुरु का आदेश पाकर शिष्य नगर में भ्रमण करने के लिए निकल पड़ता है और भिक्षा मांगते हुए राजमहल में जा पहुंचा। रानी ने उसे बहुत सारा धन भिक्षा के रूप में दिया, लेकिन गोरखनाथ जी के शिष्य ने वह लेने से मना कर दिया। रानी अहंकारवश कहती है कि राजमहल के गोदामों में तो अनाज का भंडार है, तुम इस अनाज को कैसे ले जाना चाहोगे? तो वह अपना भिक्षा पात्र आगे बढ़ा देता है। सारा अनाज उसके भिक्षा पात्र में समा गया और राज का अनाज गोदाम खाली हो गया, फिर भी योगी का पात्र नहीं भरा। तब रानी गोरखनाथ के शिष्य की शक्ति के सामने नतमस्तक हो गई और उससे क्षमा याचना की गुहार करने लगी और कोई संतान न होने का दुख बताती है। भिक्षक ने रानी को अपने गुरु गोरखनाथ से मिलने की सलाह दी और कहा कि उनसे ही आपको पुत्र की प्राप्ति का वरदान मिल सकता है। यह बात सुनकर रानी अगली सुबह ही जब गुरु गोरखनाथ के आश्रम में जाने को तैयार होने लगी, तभी उनकी बहन काचला वहां पहुंचकर सारी बात जान लेती है और गुरु गोरखनाथ के पास पहले पहुंचकर उनसे आशीर्वाद के रूप में दो फल ग्रहण करती है। उसके बाद जब रानी गुरु गोरखनाथ जी के पास पहुंचती हैं तो गोरखनाथ जी, जो कि पहले से ही सारी बातें जानते थे, उन्होंने रानी को भी प्रसाद के रूप में दो फल दे दिए और साथ ही ये आशीर्वाद दिया कि उसे पुत्र की प्राप्ति होगी, जो कि वीर पुरुष होगा और नागों को वश में करने वाला तथा सिद्धों का शिरोमणि होगा, जिसकी गाथाएं लोग सदियों तक गाएंगे। फिर कुछ समय बाद रानी को पुत्र की प्राप्ति हुई और रानी की कोख से जन्मे बालक का नाम गोगा रखा गया। बड़े होने पर जब गोगा जी का विवाह बंगाल के राजा मालप की बेटी से होना तय होता है, परंतु राजा ने अपनी बेटी की शादी गोगा से करवाने से मना कर दिया। इस बात से दुखी गोगा जी गुरु गोरखनाथ जी के पास जाते हैं और उन्हें सारी बात बताते हैं। बाबा गोरखनाथ ने गोगा जी को दुखी देखकर उनकी सहायता के लिए वासुकी नाग से राजा की कन्या को विष प्रहार करवाया। कहते हैं कि राजा के वैद्य उस विष के प्रभाव को कम नहीं कर पाए। तभी वेश बदले वासुकी नाग ने राजा से कहा कि यदि वह गुग्गा मंत्र का जाप करे तो विष का प्रभाव समाप्त हो जाएगा।
राजा गुग्गल मंत्र का प्रयोग विष उतारने के लिए करने लगे और देखते ही देखते राजा की बेटी सुरियल विष के प्रभाव से मुक्त हो गई। और फिर राजा अपने कथन के अनुसार अपनी बेटी का विवाह गोगा जी से करवाते हैं। बोलिए गोगा महाराज की जय। आपको हमारी ये कथा कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। कमेंट में गोगा महाराज की जय या फिर गोगा पीर की जय अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद।